असलाम अलेकूं मेदे आपके यह से होंगे अच्छा आज हम स्टार्ड कर रहे हैं इंफरेंस पर पॉपुलेशन स्टेंडर्ड डेविएशन हेंड़ाउट 7 चेप्टर नमबर 11 अभी तक हमने हेंड़ाउट 5 और 6 आपके साथ दिसकस किया है चेप्टर 9 और 10 के अंदर हमने वन सेंप्टल में को कवर किया है और वन मीडीन हीपसिय टेस्टिंग को कवर किया था चैप्टर नंबर नाइन के अंदर चैप्टर नंबर नाइन में मैंने आपको बताया था कि जो वन सेंपल होता है इसके अंदर दो तरह के टेस्ट होते हैं एक के अंदर जोना जी टेस्ट लगता है एक के अंदर टी टेस्ट लगता है तो वह सेंपल साइज के 30 से अबब होगी तो जी टेस्ट लगेगा अधरवाइस टी टेस्ट लगेगा अच्छा अगर आपको याद हो तो एक चीज़ और मैंने डिसकसी थी क्लास के अंदर के 2 तरह के जोना 4 तरह के हमारे पस देटा इस्केल्स होते हैं नॉमिनल डेटा ओडीनल डेटा और इंटर्वर और रेश्यो मिला के हम एक जोना वो काउंट करते हैं अच्छा इसके अंदर एक और चीज़ आपको उना बताता चलो नॉमिनल का मतलब है जस्ट हम कुसी तो इडिन्टिफिकेशन देते हैं नंबर देते हैं मसाल के तोर पर जैसे आपकी क्लास का नंबर है कोई सीट नंबर है या कोई एड्मिट कार्ड नंबर है या सीरेल नंबर है जो भी अटेनिंस में आपका नंबर है यह नॉमीनल नंबर है इसका कोई मतलब नहीं है यह अग आप डिफरेंट प्लेयर्स देखते होंगे करकेट के अंदर या फुटवाल के अंदर या बाकी जगों के अंदर उनकी पीछे शर्ट पे नंबर लखे होते हैं उन शर्ट का कोई नंबर या मतलब नहीं होता वो जस्ट एक इडिन्टिफिकेशन होती है अच्छा ये दस लिखे हो आए तो वह नंबर वहन है क्षम इसका पुई मतलब नहीं होता है इसको हमारे और उर्दु युनिवस्टिक अंदर ऑान बात करें तो वहां पर हमारे रूम्ल हमने वन थ्री से लेकर हमेब यूं के फिरन का मतलब बहुत बडा रूम है तू का मतलब तो यह जो नॉमिनल स्किल देटा कहला तक अजिसको म में वेजिस्ट नमबर देते हैं तो नॉमिनल डेटा के लिए हमारे पास जो डिसerdिव तूल वह मौड दिसकृप्टEveryone U का कोई standard deviation calculate नहीं होता मोड simply mode calculate होता है और इसके लिए inferential states जो जी अभी हम course पढ़ रहे हैं उसके अंदर जो है different test available होते हैं जो कि हम अगले chapters में उसको cover करेंगे जिसमें hypothesis proportion और kya square test वगरा ये apply होते हैं mode के लिए one mode के लिए या multiple modes के लिए तो ये हमारे पास inferential के test available है दूसरा मैंने आपको बताया था data के जो scale है दूसरा number वो है ordinal scale अब ordinal scale का मतलब यह है कि data आपका एक order में है जैसे अगर किसी cricket के players की अगर world ranking जोना issue होती है तो बताया जाता है कि यह number one batsman है यह number two batsman है यह five number पर है यह eight number पर है तो यह एक किसम की ranking यह order है जिसे हमें पता लगता है कि अच्छा यह player जो है ना वो इस वक्त पहले नंबर पर आ रहा है इसकी betting average जतनी है इसकी balling average जतनी है तो वगयरा वगयरा यह सारी चीज़ें जतनी भी हैं यह जो है basically order को show करती है इसलिए हम उसको ordinal skill कहते हैं यह सरकारी मुलाजमीन अगर आप देख लें तो किसी का grade एक होता है किसी का grade टू होता है इस तरीके से करते करते grade 22 तक लोग जो है ना होते हैं उसमें भी आप देख लें तो आपको खुदी order पता लग जाएगा अगर कोई बंदा grade 18 का है तो लाजमी बात है grade 17 वाला उसके नीचे अंडर में आएगा उसके ऐसा नहीं होगा कि grade 17 वाला जो ना उपर बिठावाओ और grade 18 वाला उसके अंडर में काम कर रहो ठीक है ऐसा यह एक हसाब से हमारे मुल्क में यह तो possible होता है कि सियासी बन्यादों पर ऐसे फैसले होते हैं लेकर अगर अपर grade वाला बंदा उपर होगा और लोवर ग्रेड वाले नीचे होगे तो यह का order है तो यह order जो है ना वह ordinal data order से ही निकला हुआ है आ पृड़िनल डेटा के लिए जो हमारे पर descriptive तूल अवेलेबल है वह है median वह है कि मेडियन मेडियन के लिए अभी तक हम वन मीडियन का जो टेस्ट है वो कर चुके हैं विलको जो टेस्ट है डवडिव टेस्ट है बन सेंपल मीडियन के लिए हमने यूज़ किया था ठीक है और फिर हमने two median के लिए independent samples के लिए यूज किया था main Whitney और फिर हमने two means related sample के लिए विलकक्षन signed rank test यूज किया था यह सारे median के test थे one median two independent median और two related median के लिए one median के लिए विलकक्षन two independent median के लिए main Whitney और two related median के लिए विलकक्षन sign rank test तो यह test हमने median के लिए यूज किये थे तीसरी हमारे पास जो category है वह है interval ratio data interval ratio data basically ऐसा data होता है जिसके अंदर जोने या तो equal distance हो या उसका कोई ratio बनना हो बिसाल के तोर पर अगर questionnaire के अंदर आप कुछ option देखते हैं जिसमें लखा होता है strongly agree, agree, neutral, disagree, strongly disagree इस किसम के जो option होते हैं हर option के number होते हैं यह strongly agree को हम code करते हैं coding देते हैं हमने suppose को 5 दे दिया, agree को 4 दे दिया, neutral को 3 दे दिया, disagree को 2 दे दिया, strongly disagree को 1 दे दिया इसी तरीके से अगर questionnaire data के अंदर आपने लखा होगा age लखा होता है age, age में लखा होता है कि आप कुन सी age bracket में fall करते हैं आया आप 21 से 25 साल के हैं 26 से 30 साल के हैं 31 से 35 के हैं इसी तरीके से different breakage हम बनाते हैं यह भी interval scale का जो ना वो example है या इस तरीके से जो ना हम salary वगरा भी questionnaire के अंदर पूछते हैं तो salary के अंदर पूछते हैं कि मैं आपकी salary एकीस हजार से 30 हजार 31 से 40 41 से 50 इस तरीके से जन तो यह भी एक interval scale है इस किसम के data को analyze करने के लिए हमारे पास जो descriptive tool available है वो है mean descriptive tool available है वो है mean और अगर one mean होगा अगर one mean होगा तो उसके लिए z test या t test apply होगा z जो है simple size अगर 30 से above होगा या 30 होगा तो apply होगा t test अगर simple size 30 से कम होगा तो जो है apply होगा तो यह थोड़ी सी description होगई कि ratio interval data के अंदर mean use होता है और one mean के लिए z test और t test available है two mean के लिए भी t test available है two mean अगर हम लेंगे लाजमी बात है जहां mean होगा वहाँ standard deviation होगा याद रखें mode और median का कोई standard deviation type की चीज़ calculate नहीं होती लेकिन mean के लिए standard deviation calculate होता है तो जहां एक mean होगा तो एक standard deviation होगा जहां दो mean होगे तो वहाँ दो standard deviation होगे अगर दो standard deviation approximately equal है तो वहाँ पे two means के अंदर pooled procedure apply होगा और अगर standard deviation approximately equal नहीं है तो non pooled test apply होगा pooled और non pooled यह दोनों independent sample के लिए use होते हैं यानि इसे sample जिनका आपस में कोई connection ना हो और two related sample के लिए paired t-test apply होता है paired t-test वहाँ apply होगा जहां पे related sample हो related sample का मतलब ऐसा sample जिसका आपस में connection हो यानि अकसर अंपरी और post कोई procedure apply करते हैं तो उसमें हमारा जो subject होता है वो एक ही बंदा होता है तो हम सरफ pre or post के results को देख रहे होते हैं तो इस किसम के test के अंदर जो है अगर दो sample है तो PRT test जो है ना वो apply होगा तो यह थोड़ा सी description हो गई अब एक चीज़ और यहां पे note करते चलें जिसका सरफ mode calculate होता है उसकी और कोई चीज calculate नहीं हो सकती mode calculate होगा तो simple mode calculate होगा जिस चीज़ का median calculate हो सकता है याद रखें जिसका median calculate हो सकता है तो उसका mode भी calculate हो सकता है और जिस चीज़ का median calculate हो सकता है उसका mode भी calculate हो सकता है और जिस चीज़ का mean calculate हो सकता है उस चीज़ का median भी calculate हो सकता है उस चीज़ का mode भी calculate हो सकता है ठीक है तो एक दूसरी चीज़ यह याद रखें कि मीडियन और मोड के लिए जो इन्फरेंशल स्टेट्स के अंदर जो हमने टूल पढ़े हैं या पढ़ेंगे जिसे मैंने मोड के लिए का था काय स्कुायर अप्लाए होगा या प्रोपोर्शन टेस्ट अप्लाए होगा या पर मैंने का विलका अक्सन हमने अप्लाए किया है या पर जो है हम कहते हैं कि मैंन विटनी अप्लाए होगा तो यह जितने भी टेस्ट आप देख रहे हैं यह नौन पेरामेट्रिक टेस्ट कहलाते हैं यह नौन पेरामेट्रिक टेस्ट कहलाते हैं जबकि मेन के लिए जिसे इने z test apply किया है टी test apply किया है आगे भी जो ना यही चीज़े रुपीट होंगी जी टेस्ट और टी टेस्ट तो यह parametric test किलाते हैं यह parametric test किलाते हैं अब यहाँ पर एक चीज़ की वशाद करता चलो कि अगर आपने mean के उपर अगर आपने mean के ओपर कोई non parametric test apply कर दिया यह नी मिसाल के तोर पर data mean है लेकिन आपने wilcoxon test apply कर दिया उसके ओपर या main Whitney apply कर दिया ठीक है mean data के ओपर तो यह अगर आपने समझे प्रामेटिक यहां पर test लगने चाहिए उसके बजाए आपने non parametric apply कर दिये तो ये अगर आपने apply कर दिये तब भी result जो है वो valid माने जाएंगे यानि उसमें कोई issue नहीं है कि parametric test apply होना था आपने non parametric apply कर दिया तो उसके results जो है ना वो गलत नहीं होंगे वो results बिल्कुल accurate होंगे उसको हम valid मानेंगे लेकिन अगर किसी चीज़ के ओपर non parametric procedure apply होना था और आपने गलती से parametric apply कर दिया तो वो results जो है वो null and wide हो जाएंगे यानि उनकी कोई जो ना acceptance नहीं होगी विसाल के तोर पर एक median है और उसके ओपर आपने t test apply कर दिया या z test apply कर दिया तो उस सूरत में वो results काबले कभूल नहीं होंगे ठीक है यह अभी जो हम chapter cover करने जा रहे हैं यह भी एक तरह का जो ना non parametric test standard deviation ठीक है यह एक हमारी अलग category है जिसको जो है हम standard deviation केते हैं जैसे mean mean का mean testing करेंगे तो mean testing जो है वो हमारी parametric test है जबकि जो standard deviation के अगर हम testing करेंगे अलग से standard deviation अगर हम test करेंगे तो यह non parametric test कराएगा तो इसके अंदर भी non parametric के tool available होंगे ठीक है तो standard deviation जो है वो different categories में fall कर सकता है ठीक है ordinal data का हिसा भी बन सकता है nominal का भी बन सकता है वो depend करता है तो अभी हम इसको discuss करते हैं लेकिन यह parametric test नहीं है और interval ratio scale का part नहीं है तो हम आगे बढ़ते हैं chapter number seven को discuss करते हैं chapter number seven में जो पहला part है वो यह है कि हमें जो है table से value find करनी है अब यहां पर एक चीज़ और clear करता चलो जब हमारे पास one standard deviation की testing होती है लेखें हम one mean, one median, two mean, two median की testing कर चुके हैं इस chapter के अंदर हम one standard deviation और two standard deviation की testing करेंगे ठीक है हर testing के अलग-अलग procedure या अलग-अलग table available है one standard deviation की लिए जो हमारे पास test available है या जो हमारे पर procedure available है वो है काई square है चाई काई square ठीक है जिसका यह एक स्टाइब कर यह जो सिंबल आपको नजर आ रहा है यह बिसिकली काई square है यह काई square कर सिंबल है जो आपको नजर आ रहा है तो तो consider है काई square कर विच 17 degrees of freedom use table seven to determine part a में है काई square 0.99 और part b में है काई square 0.01 ठीक है अब काई square table जो है काई square table जो है उस में जो area given है वो area पूरे का पूरा right area डिवन है यह यह जो table values आपको given है यह जो टेबल values हैं, यह जब आप apply करेंगे, यह जब आप apply करेंगे, इसका मतलब यह है, मिसाल के तोर पर, अगर आप यह वाली table value use कर दें, point zero, zero point zero zero, अगर यह वाली value apply कर रहे हैं, तो देखें, उपर जो है न, काइस कार की value आ रही है, zero point nine, double nine five, इसका मतलब यह है, के zero जहां पर है, जैसे काइस कार का zero यहां से शुरू होता है, यह जिसे, देखो यह zero, बिल्कुल origin से शुरू होता है, अगर आप x-axis, y-axis, अगर आपको याद हो, तो यह हमारा, जो है, y-axis होता है, यह हमारा x-axis होता है, ठीक है, तो zero हमारा जो है, वो center में, यहनि के starting में होता है, ठीक है, जबकि जो अगर आपको टी टेबल और जी टेबल याद हो, तो टी टेबल और जी टेबल में जो है न, वो minus x भी होता है, और plus x भी होता है, ठीक है, और curve जो है, इसके दरम्यान में बनता है, कर्व जो है वो दर्मयान में ऐसे बनता है यहां पर जो है कर्व दर्मयान में नहीं बनना जीरो से स्टार्ट हो रहा है और कर्व जो है वो पूरे जो नव पॉजिटिव एकसिस और पॉजिटिव य एकसिस पर है जबकि जी कर्व टी कर्व जो है उसमें य एकसिस तो पॉज तो ग्राफ कि अंदर जो है चार क्वाड़न बनते हैं जिसमें पहले क्वाड़न में एक स्थ्भ होता है वाय 2 में बनता है यह जिसमें य तो positive होता है लेकिन x negative भी होता है और x positive भी होता है जबकि काय स्क्वायर या बिलकक्षन या मेन विटनी जो table है वह सरफ first quadrant में बनते हैं यानि वह 0 से शुरू होते हैं और फुर positive ही होते हैं उसमें कोई negative value नहीं होते ही तो सबोस यह Zero की जो बात हो रहे है यह Zero जो है इसका मतलब यह है कि यह Zero basically यह Table यह Table की Value है, यहई Zero, यह Zero Table की Value है यह वाली, अब Zero अगर Table की Value जो मतलब Zero से इस तरफ जो Area है वह 99.95% तक्रीबन 100% के कारीब हो गया है ठीक थोड़ा सा मार्जन है इसके और लेकिन यह और टक्रीब हो गया जहां जिपल्ड वेल्यु होगी इसके राइट पे बिए जीरो के यहां पर चो पर एत्ला एरिया है उसका यह क्या लिखावार है इसका मतलब काई इसकोर टेबल में जो इस वेल्यू के राइट पे जो इतना area है तो a zero से राइट पे जतना भी area वह 99.5% है अब हमें आ गया है काई सक्वाइट 0.99 इसका मतलब यह है कि हमें ऐसी टेबल वेल्यू Фाइंड करनी है इसके राइट साइड पे 99 परसंट एरिया हो याद रखें कायास कार का टेबल जो आपको गिविन है तो उसके अंदर जो है वो सिर्फ एक पार्ट गिवन है यह वाला यह वाला पार्ट आपको गिवन है यह जो मेरे राइट साइड पे नदर आ रहा है जो एरो आपको नदर आ रहा है यह वाला पार्ट आपको जो टेबल में गिवन है लेकिन इसके अलावा मैंने आपको डेटेल टेबल प्रोवाइड की है देख लें तो यहां पर detail table है लेकिन अगर आप वह हमारे नॉर्मल जो टेबल आपको given है उसमें देखिएगा काई स्पायर का table no.7 है तो हमने देखा के 0.99 जो ना right पर area हो 0.99 हमने यह किया 17 जो हमारा degree of freedom है 17 के सामने हमें चले गए उसके सामने हमने देखा के 6.408 6.408 देख यह जो लिखा वाए इसके यह वाला जो area है यह वाला जो area है वह 99% है इसका मतलब यह वाला जो area है यह मैंने लिखा वा है 99 और यह वाला area जो है यह 1% है तो यह हो गया 99% area अब दूसरा प्रमिक आ गया है कि 0.01 यानि 1% area right side तो अब अगर आपको बड़ा area find करना हो तो table के ह आप आएंगे और छोटा area find करना हो तो table के इस उससे में आप find करेंगे तो बड़े area यह यह नि काइसकार पूरा table जो है वो जो भी value आप लेंगे उसका मतलब वो right की value suggest कर रहा है जैसे हमने 6.408 लिया तो इसका मतलब यह है कि यह पूरा right का area 99% है अब हमें 1% right area चाहिए 1% right area चाहिए तो हम 0.01 के column में चले गए लिग रिए freedom वही 17 है तो हमारे पास value आगी 33.409 33.409 देखे मैं यह लिखा है 1% हमारे पास जो है वो यह area आ रहा है इसका मतलब इसके left side पे 99% area रह गया होगा लाजमी बात है कि मैंने 1% right पे area हो उसकी table value find की है तो 1% right की area वाली value अग person area होगा तो यह थोड़ा सा काय square की description है एक चीज़ और भी आप समझ सकते हैं कि एक चीज़ जब 0 से शुरू हो रही देखें यहां से अगर 0 से शुरू हो रही है तो 0 के बाद 1 आएगा पर 2 आएगा पर 3 आएगा तो लाजमी बात है 6.408 जो होगा वो 0 के करीब होगा और 33.409 तो होगा तो वो 0 से लाजमी दूर होगा तो यह चीज़ भी आप समझ सकते हैं अब यह part question number 1 का part A और B हो गया अब आ जाए part C के उपर COD के उपर अब हमें का गया consider का स्कॉर्इर सेवंटीन डिग्री वही सेवंटीन डिग्रीज अफ रीडम है का स्कॉर है है विंग एरिया पॉइंट 05 तो टिस लेप्ट 5 परसंट एरिया तो टिस लेप्ट यह नहीं इसका मतलब यह है कि 95 परसंट एरिया जो ना वह पे हो अगर हम चाते हैं कि लेफ्ट साइड पे 5 परसंट एरिया हो तो अंडर्स्टूड है कि 95 परसंट एरिया जो है वह राइट पे होगा और का स्कॉर की यह पूरा टेबल है वह सिर्फ राइट का एरिया शो करता है तो हम क्या करेंगे 0.95 के कॉलम में जाएंगे 17 डिग बैशा गया है कि 5% हमने 95% वाली वेल्यू फाइंड कर ली 95% राइट वाली वेल्यू अगर हमने फाइंड कर दी तो अंड़िस्टूड है 5% वेल्यू जो बचेगी वह लेफ्ट पर बचेगी तो अगर काय स्कॉयर में मैं आपको का जाएंगे 5% तूट लेफ्ट या 1% given है वो right side का area की table values given है left का area आपको find करना होगा तो आप hundred में से वो left वाला percentage minus करके जैसे यहां पर 5% है तो hundred में से मैंने 5% minus करके 95% की value find किये क्योंकि अगर मैं 5% से value find करता तो इसका मतलब यह वाली जो value होती है न वो 5% right वाली value आती मेरे पास जो गलत होता है यह 5% left पे चा रहा है left पे चाने का मक्तद यह है कि राइट पे 95% वाली value find करेंगे तो फिर हमारा यह answer सही होगा उसके बाद अगर आप पार डी में देखें पार डी के अंदर जो है वो 5% to it is right कह रहा है 5% to it is right अब इसके अंदर आप देख सकते हैं काय स्कॉयर 0.05 अब चूंके मझे राइट पे चाहिए तो राइट वाली value जो काय स्कॉयर की पूरी table है सारी right values को शो कर रही है तो हम जो ना 0.05 के कॉलम में 17 degree of freedom में देखा के 27.258 तो यह value अगर आप देखें तो यह table value के से राइट पे जो एरिया होगा यह वाला जो एरिया है वह 5% होगा understood है यह वाला एरिया 95% होगा आगे बढ़ते हैं कुस्चिन नमबर वन कंटीन्यू है अभी तक हमने a b c d पार्ट कर लिया है degree of freedom वही 17 है अब पार्ट e में हमसे कहा गया है काय स्कॉयर वेल्यू डिवाइ करनी है यानि two-tailed test करना है इसके दर्म्यान में 95% एरिया हो और डाई परसन राइट पे हो और डाई परसन लेफ्ट पे हो अब लाजमी बात है अगर मुझे डाई परसन लेफ्ट पे वेल्यू फाइंड करनी होगी यानि 025 अगर मुझे लेफ्ट पे चाहिए उसका मतलब ह इसके मुझे यहां टेबल में से पॉइंट 975 वाली वेल्यू फाइंड करनी पड़ेगी क्योंकि 0.975 वाली जब मैं वेल्यू फाइंड करूंगा तो इसका मतलब 0.025 value जो है न वो right left पे होगी तो मैंने क्या क्या है 0.975 की value find की है जो आ रही है 7.564 17 degree of freedom के सामने आप देख सकते हैं 7.56 और यह हमारे पास value है और इसके यहने के left पे जो area होगा वो डाई परसन होगा चुकि 97.5% की value मैंने find की है तो इसका मतलब यह है कि इसके right पे 97.5% area होगा left पे 9% area होगा ठीक है तो यह वाली value का मकसद यह है यह जो 97.5% के सामने से यह value find की गई है इसका मतलब ही यह है कि इसके left पे 9% area होगा ठीक है अब हमें चोंकि 2 values चाहिए इसके right पे चोड़ना है और डाई परसन left पे चोड़ना है डाई परसन right left के लिए तो हमने 97.5% की value find कर ली तो इसका मतलब डाई परसन left पे तो आ गया अब डाई परसन जो है ना वह राइट पे बेल्यू find करने के लिए मैं क्या करूंगा क्योंकि का स्क्वाइर की value given ही जो ना वह राइट वाली है तो डाई परसन 0.05 के सामने अगर मैं देखूंगा तो 17 degree of freedom के सामने 30.191 आ रहा है तो यह value जो आ रही इसका मतलब 30.191 के राइट पे जो जो एरिया है यह 2.5 परसन है डाई परसन है अब अगर हम देखें तो इस value के राइट पे 97.5 परसन एरिया है लेफ्ट पे डाई परसन एरिया है ठीक अब इस value के राइट पे डाई परसन एरिया है और तरफ 97.5 परसन एरिया अब अगर मैं यह कहूं कि डाई परसन हमारा यह कट गया और डाई परसन यह कट गया तो दर्म्यान में यह जो एरिया रह गया यह 95 परसन रह गया तो यह हमारा जो है सेंटर में 95% एरिया है डाई परसन इधार है डाई परसन इधार है टोटल 100% हो गया दर्मियान में 95% हो गया अब हम बन इस टेस्टिंग की तरफ जाते हैं हाइपोसिस टेस्टिंग का यह प्रोसीजर है जो यहां आपको नदर आ रहा है वही छेस्टिंग जो हमने कवर किये हैं और वही यहां फालो होंगे सुर्फ आरेका टेस्ट प्रोसीजर अपना अपना है तो प्रोसीजर हम यहां पे लिखावाए और इसको आगे मैं प्रैक्टिकली करूंगा तो आपको वहां मजीद समझ म आएगा तो कुस्चिन नबर टू को अगर आप देखें उसमें लिखावाए एस टू यानि यह सेंपल स्टेंडर्ड डेविशन है इकवल टू थ्री और एन इकवल टू टैन यह सेंपल साइज तैन है और सेंडर्ड डेविशन सेंपल का जो वह त्री है और पर नल आपोथ टेस्ट करना है तो मैं वही छेस्टेप फालू करूंगा नल आपोथ बना दिया सिग्मा एकवल टू फॉर यानि स्टर्ड डेविशन इस एकवल टू फॉर सिग्मा लेस दिन फॉर स्टर्ड डेविशन से लेस देन पो सिग्निफिकंस लेवल 5 परसंट है चुँके यह ले बाद रखें पिछले सवाल में हमने किया था जब मुझे लेफ्ट पर कोई एरिया चाहिए सपोस्पाइपरसंट चाहिए तो टेबल से मैं 95% वेल्यू फाइंड करूंगा क्योंकि टेबल यह जो बनावा है यह सिर्फ राइट का एरिया शो करता है लेफ्ट का एरिया शो तो मैं क्या करूंगा एंड्रेट परसंट में से 5% माइनस कर दूंगा तो 95% राइट वाली वेल्यू जो है वो मुझे यहां नजर आ रही है जो मैं फाइंड करूंगा 3.325 यह जो वेल्यू मुझे नजर आ रही है डिग्री अफ्रीडम 9 है अगर आप देख लें डिग्री है लेकिन स्टेब 3 में हम जो हम इसका ़र टेस्स ट्री च्डिस्ट करते हैं तेस्स ट्री Savage का यह वाला फारमुला बढ़ दीया से इंड मानस 1 स्ट् 선생 g crystal स्कॉयर मानस स्टैनल्ड डैवईशन स्कॉयर यह हमारे पास फारमूला है स्को अगर हम देखे एंड मारा टैन एंड म तो हमारा answer आ रहा है 5.0625 5.0625 अब हम table से value find करते हैं 5% हमारा significance level है degree of freedom 10-1 हो गया 9.95 के column में अगर हम देखेंगे तो 3.325 हमारी table value आ रही है अब ये left held है ये काइसकार का table है काइसकार के table में ये 0 है ठीक है अब मुझे 5% left पे area चाहिए तो left area के लिए मैंने value value find case का मतलब ये है कि 3.325 के left पे जो ये area ये 5% है ये जो area 95% है अब याद रखें ये left held है तो left value के left side पे rejection region किलाएगा ये हम पहले भी कबार कर चुके हैं कि अगर value left होगी left held होगी तो left held जहां पे table value लिखी होगी table value से left पे जो area होगा वो rejection और right का जो पूरा area वो acceptance कहलाएगा इसी तरीके से अगर right held होगा तो right side वाले table value के right side पे जो भी area होगा वो rejection होगा left वाला acceptance region होगा अगर two held होगा तो left और right जहां जहां table value दोनों लिखी होगी right वाले table value के right side पे और left वाले के value के left side पे rejection region होगा और इन दोनों के दरम्यान में जो region होगा वो acceptance region किलाएगा तो यह लेफ्ट है तो लेफ्ट के लेफ्ट साइड पर जो एरिया है प्रोजेक्शन है यह एक्सेप्टंस है अब चूंकि यह इसमें नेगेटिव नंबर नहीं होता अब जीरो अगर यहां से चुरू होता है तो अगर हम देखें तो 3.325 हमारा यहां आ रहा है तो 3.3 के बा में फॉल कर रही है यह जो वेलियू है वह एक्सेप्टंस प्रिजन में फॉल कर रही है तो ल्यादा हमारा नवाव पुस जो है वह रिजैक्त नहीं हो रहा हो हम कहेंगे के स्टेंडर्ड डिवेशन एकपल टू फो ठीक है उसके बाद हम कंटीन्यू कर रहे है कुस्चियन नमबर टू को अभी हमने इसको देखें ये पार्ड ए किया था है पोगोदओर अब हमें 90% कॉंफिड़न इंटरवल भी कल्कुलेट करना है 90% इंटरवल कल्कुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे वही डेटा है हमारे पास वही चीजिए है 90% इंटरवल हमने फाइंड किया ह याद रखें, one-tailed या two-tailed का जो concept है, one-tailed या two-tailed का जो concept है, वो सिर्फ और सिर्फ hypothesis testing के अंदर है, वो सिर्फ और सिर्फ hypothesis testing के अंदर है, confidence interval में हमेशा two-tailed होगा, confidence interval में हमेशा two-tailed होगा, alpha divided by 2 होगा alpha divided by 2 होगा चाहे कुछ भी हो जाए तो यह हमारे पास formula है यह formula है ठीक है हमारे पास 90% confidence interval है इसका मतलब alpha हो गया 10% formula में है alpha divided by 2 पर 1- alpha divided by 2 अब alpha हमारे पास 10% है 10% divided by 2 तो क्या हो जाएगा 5% और 1-10% 90% divided by 2 हो जाएगा 95% यहनि 10% को divided by 2 करेंगे तो 5% होगा 1 से minus करेंगे तो 95% आ जाएगा इसके बाद multiply by ASP करना है तो अब हम पहले 0.05 की table value और पर 0.95 की table value पहले 0.05 की table value देख ले 0.05 की table value है 16.919 क्योंकि degree of freedom हमारा 9 है sample size 10 है 10-1 करेंगे तो 9 आ गया 9 हमारे degree of freedom है 0.05 का column है 16.919 यहनि काय स्क्वाइर alpha by 2 या काय स्क्वाइर 5% की जो table value आई है वो 16.919 आई है यह वाली वैली उसके बाद 0.95 की value हमने find की है degree of freedom वही 9 है उसकी value आई है 3.325 ठीक है यह फिर हमने data answered किया रेंज बनी है 2.73 से लेके 1.65 तक यह हमारा confidence interval estimate हो गया question number 2 उसके बाद question number 3,4,5,6,7 भी इसी pattern पे होंगे तो उसको आप question number 2 को देखते वे आप उसको solve कर लेंगे यह one standard deviation के सवाल थे यह one standard deviation के सवाल थे ठीक है अब हम आते हैं two standard deviation की तरफ two standard deviation में f table apply होगा two standard deviation में f table apply होगा one के लिए kya square apply होता है two standard deviation के लिए f test apply होता है अब क्योंकि यहां पे two standard deviation होते हैं तो f table को use करने के लिए degree of freedom भी ढी degree of freedom भी दो होंगे degree of freedom भी दो होंगे आप degree of freedom में देखें एक degree of freedom आरहा है four दूसरा degree of freedom आ रहा है एट डिग्री thoughts अगरे ध्रिव माधेट जो पहला degree of freedom होता है वो degree of freedom blurator कहलाता जिसकों boolen David N लीनल मतलब numerator और वीसरा degree of freedom जो होता है वो dfd यानि degree of freedom denominator पहला numerator दूसरा denominator इसलिए इसको पहले पहला जब भी value आएगी इसको dfn और दूसरी value को dfd कहेंगे तो f का table अगर आप देख लें तो यह आपको dfn यानि उपर यह जो आपको 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 जो भी नदर आ रहा है यह dfn की values हैं यह नि first degree of freedom की values है और यह जो dfd वाली जो है 1, 2, 3, 4 यह आपको column में नदर आएंगे यह row वाली जो 1, 2, 3 है यह degree of freedom n का है और यह column वाला जो 1, 2, 3, 4 है यह degree of freedom denominator का है d का है यह आप देख सकते हैं यह पर देखो यह dfn लिखाव है dfn यह numerator के degree of freedom है यह dfd यह denominator के degree of freedom है ठीक है तो हमारे पास जो है हमें 0.01 area फाइंड करना है 0.01 area फाइंड करना है अब 0.01 area फाइंड करने के लिए जो आएफ टेबल है f टेबल के अंदर प्य जो area है वह right का area होता है वह हमें 0.01 find करना है degree dfn 4 ए और दीजो हैँ आइट अब दीएफ एन 4 यह दो 4 पे और DF D जो है वह ऐट थीक है 4 और 8 यह हमने देको यहां पे एरो लगाए वे 4 यह जो ब्लेक अरो दें यह वारे रो और यह दूसरा ब्लेक अरो जो है वो यह 8 और इसके फिर हम यहां देख सकते हैं यह 0.1 यानि 10% 0.5, 0.25, 0.1 यानि 1% के सामने आपको dfn4 और dfd8 के सामने जो table value आपको नज़र आ रहे है वो 7.01 है अब 1% का मतलब यह है कि यह जो table value है 7.01 यह basically 7.01 जो है यह 1% right का area यानि इसके left पे 99% area होगा इसके left पे 99% area होगा तो यह तरीका कार होता है यह mechanism होता है dfn और dfd के मदद से हमने table value find की ठीक है यह यह जो table value यानि 99% area जो है वो right पे होना चाहिए यह अब हमें left side की value left पे 1% area चाहिए यह area 1% right पे था याद रखें एफ टेबल जो area में देता है वो सिर्फ राइट का देता है left का नहीं देता right 1% हमें find करना था सीधा सीधा 1% में चलेगे हमारे पास table value आगए अब left पे अगर हमें 1% चाहिए तो इसका तरीका कार यह होता है कि एक तो यह dfn और dfd इसका हम order change करते हैं यह जो dfn फॉर था और dfd एट था अब 8 को 4 की जगा लेके जाएंगे और 4 को 8 की जगा लेके जाएंगे यह जो dfn था उसको dfd बना देंगे जो dfd था उसको dfn बना देंगे यह उसको reverse कर देंगी तो अब क्या होगा जिसे हमारे पास यह अब dfn है अब dfn जो है अब dfd बन गया क्योंकि अब यह dfd बन गया और यह dfd जो था वह dfn बन गया तो अब क्या करेंगे कि आप यह वाला कलर देख सकते हैं यह बलेक कलर के साथ एक आपको कलर नजर आ रहा है पता नहीं कौन सा कलर है तो यह देखें यह dfd अब यह अलांके dfn लिखा हुआ है लेकिन अब आप इसको dfd मानेंगे क्योंकि अब हम जो है ना left की value find कर रहे हैं तो यह सबसे पहले हम इसको order जो है रवर्ष करना पड़ेगा dfn को dfd मानना पड़ेगा तो हमने dfn को dfd माना तो four हो गया four dfd में हमने यह देखा यह हमारी रो बन नहीं है और यह जो dfd यह अब dfn बन गया dfn जो है वह देखें eight अब eight और यह four और one percent के सामने हमने table value देखी यह हमारे पास table value आ रहे है 14.8 ठीक यह अगर आप आपको left side की value find करनी होगी तो सबसे पहले dfd और dfn दोनों को reverse कर dfn को dfd बना लेंगे और dfd को dfn बना के आप को अगर 99% की value find करनी है तो simply आपको one percent reverse process के through one percent के सामने वाली जो value है वो find करनी है वो find करने के बाद उसका reciprocal लेना है यह इसको one से divide कर देना है तो यह point zero seven हमारे पास आ गया है 14.8 हमने table value find की थी one divided by 14.8 किया तो point zero seven इसका अब है point zero seven के जो left पे जो area है वो one percent है right पे जो area है वो 99% है तो हमें right पे 99% area चाहिए था जो कि हमने servers process के through लिया है ठीक है आगे बढ़ते हैं इसी तरीके से हमें का गया है कि consider f curve degree of freedom dfn 4 और dfd जो है eight user area to five percent area to it is right यह नहीं हमें five percent right पे चाहिए five percent right पे चाहिए तो कोई issue नहीं है dfn 4 पे चले गए और dfd 8 पे चले गए ठीक है point zero two five point zero five के row में हमने देखा three point eight four three point eight four यह जो वेल्यू आ रही है इसका मतलब इसके राइट पे जो है five percent है इसके लेफ्ट पे 95 पे तो यह जो वेल्यू है वह हमने find कर दी three point eight four अब हमें का गया है part d के अंदर point zero five two two left अब यह इसमें देखें इसमें जो ना वो प्रोसेस तोड़ा सा reverse होता है वो शायद अगर part a में आपको सही समझ में ना आया हो तो यहां पर part b में अगर आपको समझ में ना आया हो तो शायद यहां आपको ज्यादा बेतर समझ में आ dfd जु है वो हमारा फोर हो जाएगा और dfd को dfn बना देंगा दीफn हमारा जो है वो eight बन जाएगा तो हमने df जो है वहां slick लगगैंक हैं इस इंडानी और विर फ़ई न्युदियु क因स believing आ इस में जो है दिव पूर्गे लगए 2 यह ईडे इफ घो हमने जो है नहीं से पर अश्युана जहीं पर पूर्ण और कि हम यह दूना चाहिए तां वदा नहीं रहाँ इसकी तो इसको यह էीं अगे और यह है में भानेक्टर दीी को इसको भुए डियोगे अगम तो हमारे पाद एक घैना हमने वह आये 6.04 हमने 1 divided by 6.04 किया तो हमारे पास आंसर आ गया 0.17 तो यह 5% एरिया जो है वह लेफ्ट पे आ गया इसका मतलब राइट पे 95% एरिया उसके बाद पर हमें 95% एरिया सेंटर में चाहिए 95% राइट पर डाइफ पर एरिया में जोना वह छोड़ना है तो पाड़ी में आप देख सकते हैं तो सबसे पहले हमें धाई परसन राइट पर डूढ़ना है धाई परसन राइट पर डूढ़ने के लिए हम सीज़ा सीज़ा क्या करेंगे dfn4 में चले गए और dfd8 में चले गए 025 के सामने हमने ने देखा कि हमारे पास table value आ रही है 5.05 यह बलेक कलर dfn4 और dfd8 और 025 की रोव में देखें 5.05 यह table value हमारे पास नज़र आ रही है जो हमने यहां लखी है इसके राइट पर धाई परसन एरिया है उसके बाद हमें धाई परसन लिफ्ट पर भी चाहिए तो हम क्या करेंगे इन दोनों का order change करेंगे 4 को 8 मान लेंगे और 8 को 4 मान लेंगे देखें यह इसको हमने 8 मान लिया और यह जो 8 है यह समझो कि 4 हो गया यह हमारा 4 हो गया तो यह reverse करने के बाद यह हमारे पास जो table value आ रही है वह 8.98 आ रही है 8.98 हमने इसका reciprocal लिया तो यह 0.11 हो गया इसका मतलब 0.11 के left पर डाई परसन एरिया है 5.05 के right पर डाई परसन एर जुम्यान में जो एरिया होगा वो 95% होगा यह हमारा question number 8 हो गया question number 9, 10, 11 यह है जो आप खुद करेंगे और पिछले सवाल को जो है आप refer करेंगे अब two standard deviation की hypothesis testing को cover करते हैं two standard deviation hypothesis testing का procedure यहां पे आपको नजर आ रहा है ठीक है अब सबसे पहले यह data लखावा है पहला standard deviation 19.4 है एन हमारा 3 है दूसरा standard deviation 10.5 है एन हमारा दूसरा एन 16 है राइट टेल्ड है alpha 01 है follow the six step, six step को मैं follow करना है जैसे हमने mean के अंदर किया था, दो mean के अंदर, एक mean होता था तो उसको हम जो ना कसी value के साथ equal करते थे, जब दो mean आये थे तो हमने mu1 equal to mu लुखा था, यहां पर भी ऐ ऐसी होगा, दो standard deviation का मतरब standard deviation 1 equal to standard deviation 2, यहनि बोथ standard deviation are equal और क्योंकि यह right-tailed है तो greater than का sign लगाया है, यह standard deviation 1 is greater than standard deviation 2, step 2 significance level alpha equal to 5% और 0.01, it is right-tailed, ठीक है, अब right-tailed है, तो यह इसका procedure है, s1 square, s2 square, f का procedure है, 19.4 square, 10.5, यह 19.4 पहला है, standard deviation है, यह 10.5, यह दूसरा standard deviation है, दोनों को square का answer आया गया, 3.41, अब degree of freedom जो है, पहला sample हमारे पास 3 है, दूसरा sample हमारे पास 16 है, 3 में से 1 minus किया, 16 में से 1 minus किया, तो यह हो गया, 2.15, यहनि पहला degree of freedom होता है, वो dfn होता है, दूसरा dfd होता है, तो dfn 2 में और dfd 15 में और 0.01 के सामने जो table value में ने देखी, वो table value जो है, वो है, 6.36, चूंकि यह right tail है, तो लियाजा हम direct value 6.36 ले ले लेंगे, यह value हमने यहाँ पे note कर लिए, ठीक है, अब हम देख सकते हैं, कि हमारे पास यह right की value है, right side, यहनि इस table value के right पे जितना भी area है, rejection region है, और left पे जितना भ तो अगर हम देख सकते हैं, कि 3.41 जो है, वो हमारा 3.41 अगर 0 से count करना शुरू कर रहे हैं, तो 1 आएगा, पर 2 आएगा, पर 3 आएगा, पर 4 आएगा, पर 5 आएगा, पर 6 आएगा, यहनि 3.41 जो है, वो 6 से पहले आएगा, तो यहाँ पर acceptance region में आ रहा है, तो हम कहेंगे, कि बोस इसी तरीके से, इसकी जो है, यहाँ पर हमने confidence interval estimate calculate किया है, वो ही data है, पहले हमने part A किया था, यह part A किया था, part B हमने नहीं किया था, अब हम part B को करने जा रहे है, 98% confidence interval है, ठीक है, बले right tail हो, left tail हो, कुछ भी हो, confidence interval में हमेशा alpha by 2 होगा, degree of freedom, 3-1, 16-1, यहनि 2, कॉमा 15 हो जाएगा, यह हमारे पास, 1 upon, F alpha by 2, 1 upon, F1 minus alpha by 2, into S1 divided by S2, यह पूरा formula है, जिसको हमने यह लखा है, एक हमें value find करनी है, F01 की, दूसरी value हमें find करनी है, F99 की, F01 की value find करने के लिए, simply हम क्या करेंगे, के, हम, जो है, degree of freedom, जो है, 2 और 15, यहनि, DFN 2 और DFD 15 में जाएंगे, तो हमारे पार table value आ रहे है, 6.36, इसको हमने यहां लखा है, formula के असाफ़ से, 0.01 की value हमने यहां लखी, उसके बाद standard deviation 1 divided by standard deviation 2 उसके साथ लखा, उसके बाद जो दूसरी value है, वो F0.99 है, F0.99 का मतलब 1% जो हमें left पे छोड़ना है, तो हमें ऐसा table चाहिए, जिसमें जो DFN जो 2 था, वो DFN 15 हो, और DFD जो 15 था, वहां पे DFD जो है, वो 2 हो, यहनि, reverse होता है, यह आपको बता चुका हूँ, तो हमने दिखा कि DFN 15 और DFD 2 में 0.01 के सामने जो एरिया आ रहा है, 99.4 आ रहा है, उसका reciprocal लिया, यहनि उसको 1 से divide किया, 99.4 को, तो जो table value बनी है, वो 0.01 बनी है, तो यह करने के बाद हमारे पास जो range बनी है, वो बनी है 0.4 से लेके 18.48 तक, उसके बाद question number 13, 14, 15, 16, 17 भी आ solve करना है, ठीक है, यह two standard deviation के सवाल है, उसके बाद question number 18 और 19, यह one standard deviation के सवाल कुस्चन से हैं, और उसको आप question number 2 की तरह solve करेंगे, और इस तरीके से question number 20 और 21, यह जो question है, यह जो अभी हमने two standard deviation के question किये थे, इस तरीके से यह solve होंगे, ठीक है, thank you very much, अगर आपको को कोई query हो तो आप पोछ सकते हैं, ठीक है, hopefully कि आपको यह चीज़ क्लियर हो गई होगी, इंशालला बाकि अगर कोई confusion हो तो class में discuss करेंगे, thank you very much.